हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज हम इस एलईडी बल्ब को रिपेयर करने वाले हैं जो आपके घर में ख़राब हो जाते हैं ये मॉडल का एलईडी बल्ब। तो ये हमारा देख सकते हैं, इस मॉडल की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, इस मॉडल का एलईडी बल्ब को अगर रिपेयर करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप इस वीडियो को स्किप करके अगर देखते हैं तो किसी भी पार्ट को देखने में मिस कर जाएंगे, तो इस एलईडी बल्ब को रिपेयर नहीं कर पाएंगे। तो चलिए आज मैं इसको रिपेयर करके आपको दिखाता हूं और इसको चेक करके दिखाऊंगा इस फॉल्ट में किस तरह से आपको रिपेयर करना है अपने घर पे, वो भी आप खुद रिपेयर कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में या फिर फ्री में भी रिपेयर कर सकते हैं। ये हमारा सूर्या कंपनी का एलईडी बल्ब है 9 वाट का। तो इस बल्ब को भी रिपेयर कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, ये हमारा छोटा हाउसिंग वाला एलईडी बल्ब को भी। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले लेना है सीरीज बोर्ड का होल्डर, और सीरीज बोर्ड का होल्डर लेने के बाद में यहाँ पे एसी कनेक्शन चेक कर लेना है एक अच्छा बल्ब से। तो यहाँ पे एक अच्छा बल्ब को चेक करके मैं दिखाया, तो सेम उसी तरह से ये हमारा ख़राब एलईडी बल्ब को भी यहाँ पे चेक करना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा ख़राब जो एलईडी बल्ब है इसमें भी हमारा कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। देखिए ये मैंने चेक करके इस ख़राब एलईडी बल्ब को भी चेक कर लिया हूँ। तो अभी तक आपने हमारा वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह से वीडियो आपके लिए हर रोज़ लेकर आते रहता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों इस एलईडी बल्ब को मैं ओपन करता हूं और ओपन करने के बाद में इसका फॉल्ट को रिपेयर करके दिखाने वाला हूं। तो देखिए सबसे पहले इसका डिफ्यूज़र को हमें ओपन करना होगा। तो डिफ्यूज़र को ओपन करने के लिए देखिए आपको कटर ले ले सकते हैं, या फिर आपके पास में चाकू है चाकू ले सकते हैं, या फिर कुछ भी ले सकते हैं आपके घर में। देख सकते हैं इस तरह से नुकीला अगर चाकू छुरी इस टाइप का है तो। और ध्यान रहे देखिए इसमें ये गैप जो बना रहता है इसमें डिफ्यूज़र इस भाग को कहते हैं और इस भाग को आपका हाउसिंग बोला जाता है। तो हाउसिंग और डिफ्यूज़र के बीच में देखिए इस भाग में इस तरह से आपको कर लेना है, इस तरह से देखिए ऐसा अगर आप कर लेते हैं तो ये क्या होगा, आपका डिफ्यूज़र जो है बहुत ही आसान तरीके से खुल जाएगा। देखिए इस तरह से। तो ये होता है आपका एलईडी बल्ब का डिफ्यूज़र ओपन करने का सही तरीका। देखिए बिना किसी तोड़-फोड़ के। अब इस एलईडी बल्ब का डिफ्यूज़र को ओपन करने के बाद में इसको साइड में रखते हैं और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि इस एलईडी बल्ब का देख सकते हैं इसका डिफ्यूज़र को हटाने के बाद में हमें क्या देखने को मिल रहा है। इसका एमसीपीसीबी को देख सकते हैं, यहाँ पे एक एक S M D L E D जो है हमें देख सकते हैं ये ब्लैक ब्लैक हमारे डॉट डॉट दिखाई दे रहा है इसके अंदर में। और जो अच्छा होता है उसके अंदर में देख सकते हैं इस तरह से S M D L E D का जो देख सकते हैं पीलापन और बिल्कुल क्लियर तरीके से दिखाई देता है, इसमें कोई भी यहाँ पे ब्लैक धब्बा दिखाई नहीं देते हैं। तो ये तो हो गया क्लियर तरीके से आपको पहचान करने का। अब इसमें देखेंगे कि इसमें हमारा आउटपुट जो वोल्टेज है वो ड्राइवर सर्किट इसके अंदर में होता है और ड्राइवर सर्किट से इसके बाहर जब हमारा वोल्टेज अगर नहीं आउटपुट होगा तो ये हमारा एम सी पी सी भी जलेगा नहीं, और जलेगा तो इसमें देखिए अगर हमारा ये S M D L E D अगर ख़राब होगा तो भी नहीं जलता है। ये भी हमें चेक करना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसका वोल्टेज को चेक कराऊंगा और वोल्टेज को चेक कराने के बाद में इसका एम सी पी सी बी को दोनों को चेक करके मैं आपको दिखा रहा हूँ लाइव। तो वीडियो में बने रहना है, वीडियो को ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर लेता हूँ मैं सीरीज बोर्ड का होल्डर में लगाने के बाद में मल्टीमीटर लेता हूँ और मल्टीमीटर को मैंने 200 के रेंज में सेट कर ले रहा हूँ। ये हमारा डीसी वोल्टेज चेक करने के लिए। अब डीसी वोल्टेज चेक करेंगे मल्टीमीटर से। अब यहाँ पे देखिए मल्टीमीटर की पराट जो है ब्लैक और रेड, तो इसमें देखिए हमारा वायर भी है, देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक है तो ब्लैक को ब्लैक में रखेंगे और रेड को रेड में टच करके देखेंगे। तो इसमें देखिए हमारा 100 वोल्ट यहाँ पे हमारा देख सकते हैं शो कर रहा है। तो इसमें हमारा 9 वाट का एलईडी बल्ब है और इसमें हमारा 100 वोल्ट अगर आ रहा है तो ये हमारा एलईडी बल्ब जो है ये सही है, इसका ड्राइवर सर्किट में कोई भी दिक्कत यहाँ पे अभी नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हम इस एलईडी बल्ब को रिपेयर बहुत ही आसान तरीके से भी कर सकते हैं अपने घर पे बहुत ही आसानी से। तो देखिए अगर आपके पास में ये नहीं होता है तो ये तरीका मैं आपको बताऊंगा। देख सकते हैं इसमें देख सकते हैं किसी भी तरह का ये छेड़छाड़ एलईडी बल्ब नहीं है, बिल्कुल ये फर्स्ट टाइम ये खुल रहा है एलईडी बल्ब। और यहाँ पे एक वायर का टुकड़ा लीजिएगा और दोनों साइड इसको छील लीजिएगा इस तरह से, और छीलने के बाद में देखिए इस तरह से आपको टच करने का इस तरह से बना लीजिएगा, मोड़ लीजिएगा और एक एक करके आपके पास में देख सकते हैं मल्टीमीटर जब नहीं होता है तो ये आपको ये वायर से ही आपको एलईडी बल्ब रिपेयर हो जाता है। देखिए आप इस एलईडी को दोनों साइड से देख सकते हैं, एक एक करके इस तरह से आपको टच करते हुए देखना है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा, तो यहाँ पर हमें फॉल्ट मिल चुका है इसका, देख सकते हैं ये जो हमारा S M D L E D जो है यहाँ पे हमारा ख़राब हो चुका है डी थ्री। यहाँ पे देख सकते हैं डी थ्री वाला जो S M D L E D जो है वो हमारा ख़राब हो चुका है। ये वाला डी थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं पॉइंट को आपको निशानी से दिखा रहा हूँ ताकि हम भूल ना सकें, ताकि जो भी S M D L E D ख़राब है उसी S M D L E D को हम रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये तरीका जो होता है, तो यहाँ पर देखिए डी थ्री वाला जो S M D L E D जो होता है इसको यहाँ पे क्या करना है, इसको तोड़ लेना है।
तो यहाँ पर देखिए डी थ्री वाला S M D L E D को तोड़ने के बाद में यहाँ पे आपको दो पॉइंट देखने को मिलेगा। एक आपका इस साइड प्लस दिखाई देगा और इस साइड जो होगा आपका माइनस होगा। प्लस की साइड होता है क्या है, आपका छोटा साइड होता है और माइनस की साइड में देख सकते हैं बड़ा साइज देखने को मिल जाता है पॉइंट देखने को। तो ये बल्ब को देखिए आप आसानी से इसको रिपेयर कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा ये मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो पुराने S M D L E D जो होते हैं, जो बाकी ख़राब Led bulb अगर आपके घर में पड़े हुए हैं तो उसमें से देखिए इस टाइप का आपको S M D L E D जो है वो मिल जाते हैं। तो उसमें से देखिए अगर इसमें एक S M D L E D को जो सही है उसमें से निकाल के अगर इसमें लगा लेते हैं तो ये आपका जल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा, इसको आप लगा सकते हैं। तो अगर नहीं लगा सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास में जो नज़दीकी मार्केट होता है आपको उसमें इलेक्ट्रॉनिक के शॉप में जाके पूछिएगा कि हमें Led bulb का एम सी पी सी बी चाहिए नौ वाट में। आपका जिस भी वाट का Led bulb है उस वाट का Led bulb से मटेरियल मांगेंगे तो आपको मिल सकता है बहुत ही आसानी से। और ये मात्र देख सकते हैं पाँच सात रुपये दस रुपये इनके अंदर में ही मिल जाता है आपका नौ वाट का एम सी पी सी बी। आपका हाई क्वालिटी का भी लेना चाहते हैं तो भी मिल जाएगा, थोड़ा लो क्वालिटी का भी मिल जाता है पर मिल जाएगा आपको। तो देखिए अगर आपको ऑनलाइन भी लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन से भी आप परचेस कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट से आप परचेस कर सकते हैं, ये ऑनलाइन में भी उपलब्ध है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको एक टुकड़ा भी लगा सकते हैं इसके अंदर में, देख सकते हैं इस तरह से ऐसा तोड़ के इसको हम यहाँ पे लगा भी सकते हैं इस तरह से। पर ऐसा जब हम इसमें लगाएंगे तो क्या होगा, जो बाकी S M D L E D जो है वो हमारा सही है, अभी काम कर रहा है। तो जब तक ये पूरी तरह से ख़राब ना हो जाए तब तक हम इस नया एम सी पी सी को यहाँ पे इंस्टॉल नहीं करेंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसी S M D L E D को हमें रिपेयर करना है जुगाड़ तरीके से। तो यहाँ पर देखिए इस स्टेपलर को कौन नहीं जानता है, तो आपके घर में भी हो सकता है स्टेपलर ज़रूर होगा। ये स्टेपलर का जो पिन होता है, इस पिन को अगर आप निकाल लेते हैं, इसमें जो लगने वाला पिन होता है उस पिन से आप इस Led bulb को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। वो मैं आपको दिखा रहा हूँ रिपेयर करके। तो देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें जो लगने वाला जो पिन होता है आप छोटा साइज का भी ले सकते हैं या, या फिर इससे बड़ा साइज का भी स्टेपलर पिन को ले सकते हैं। जैसा कि इसमें देख सकते हैं ये हमारा स्टेपलर का पिन होता है, इस पिन से आप इस Led bulb को रिपेयर कर सकते हैं। तो इसमें हमारा देख सकते हैं इस पिन में आपको छोटा सा टुकड़ा लेना है। देखिए छोटा सा टुकड़ा बस मात्र देखिए तो यहाँ पर देख सकते हैं इतना छोटा सा टुकड़ा भी बहुत है, इससे भी छोटा टुकड़ा में भी ये चल जाएगा। तो इतना छोटा सा काट लीजिएगा, आप किसी भी सहायता से काट लीजिएगा। उसके बाद में देखिए इसको साइड में कर लेना है और इसमें देखिए इस एलईडी को यहाँ पे देखिए जहाँ पे हम तोड़े थे उसी एलईडी के ऊपर में इसको रख लेना है। और रखने के बाद में देखिए दोनों इसमें जो छोटा वाला भाग है और बड़ा वाला भाग है दोनों में यहाँ पे टच होना चाहिए। इस तरह से इसको कर लेना है। अब करने के बाद में क्या कर रहे हैं, इसमें हमारा इलेक्ट्रिक टेप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर आपके पास में ये मिल ही जाएगा, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसको आप क्या करना चाहते हैं, हीटसिंक कंपाउंड को लगाएंगे तो ये अच्छी तरीक़े से काम करेगा। कभी भी हीट होगा तो ये इलेक्ट्रिक टेप जो होता है वो निकल सकता है। इसलिए मैं क्या करता हूँ, ये हमारा हीटसिंक कंपाउंड को थोड़ा सा लेंगे, इसमें क्या होगा हमारा S M D L E D सही तरीके से काम करने लगेगा, बाकी S M D L E D. तो यहाँ पर देखिए मैं इतना ही इसमें S M D L E D को यहाँ पे लगा लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से इसको लगा दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने इसको लगा दिया है हीटसिंक पेस्ट को। ये पेस्ट जो होता है कभी हीट होगा तो भी ये हमारा उखड़ नहीं जाएगा, ये जलते रहेगा। तो यही एक फ़ायदा इसमें होता है। इलेक्ट्रिक टेप से अगर आप इसको चिपकाते हैं तो ये हमारा गर्म होने के बाद में इसका जो गम होता है वो निकल जाता है और इसमें हमारा एलईडी बल्ब जलना बंद हो जाता है। तो इसमें हम हीटसिंक कंपाउंड को अगर लगाते हैं तो इसमें हमारा कोई भी दिक्कत नहीं आता है। जितना भी हीट होगा, हीट होने से ये आपका इधर उधर बिखरेगा बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको सीरीज बोर्ड का होल्डर है तो इसमें कनेक्शन कर रहा हूँ और इस एलईडी बल्ब को मैं यहाँ पे चेक करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे हम जब कनेक्ट कर रहे हैं तो तुरंत ही हमारा एलईडी बल्ब जो है ग्लो कर रहा है। तो देखिए अब इसका डिफ्यूज़र को भी मैं इसके ऊपर में लगा रहा हूँ, देख सकते हैं। और जब इसका डिफ्यूज़र को लगाने के बाद में भी ये तुरंत हमारा देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इसका कनेक्शन को निकाल दिया हूँ और इसका डिफ्यूज़र को मैं अच्छी तरीक़ा से यहाँ पे लगा लेता हूँ।
देख सकते हैं। अब ये बल्ब जो है अब हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब इस बल्ब को जला सकते हैं। जब तक जलाएंगे तब तक ये ख़राब ना हो जाए। जब ख़राब हो जाएगा, सभी S M D L E D ख़राब हो जाएंगे तो हम इसमें नया M C P C B लगा लेंगे, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो देखिए जब तक चल रहा है तब तक चला लेना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह से वीडियो आपके लिए हर रोज़ लेके आते रहता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो को आप कौन सी शहर से देखते हैं, अपने प्यारे से शहर का नाम कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों, ताकि मैं आप सभी लोगों को thanks कर सकूँगा दोस्तों। तो हमारा वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर दोस्तों।